Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों, केनरा बैंक लिमिटेड में अपने पिछले वीडियो में मैं जो एनालिसिस दिया हूं, आज के दिन भी मैं उसी एनालिसिस के ऊपर बैठ रहा हूं। मैं कुछ चेंज करने वाला नहीं हूं एनालिसिस, क्योंकि हम लोगों को हर बार ट्रेलिंग पे काम करना पड़ रहा है और हर बार हम लोगों के टारगेट ही लग रहे हैं, पर अभी तक ट्रेलिंग एसएल नहीं लगा। इस बार मैं आपको एक लेवल देने वाला हूँ, वो लेवल अगर ब्रेक होता हुआ दिखा आप निकल जाओ, ठीक है। अगर वो लेवल ब्रेक नहीं हो रहा है आप स्टॉक के अंदर होल्ड करो, मैं आपको आगे के फाइव टू टेन परसेंट के टारगेट भी प्रोवाइड करूंगा। अभी आप देखो, पिछली बार ब्रेकआउट मिला, सपोर्ट मिला, ब्रेकडाउन मिला, रेसिस्टेंस मिला, यानी न्यू ब्रेकआउट समझो। उसके बाद फिर यहाँ पे जो ब्रेकआउट मिला उसका सपोर्ट मिला, प्रीवियस ब्रेकडाउन का रेसिस्टेंस लेवल मिला। अगर आपको रेसिस्टेंस नहीं दिख रहा है, ये ब्रेकडाउन लेवल है, इसका सपोर्ट लेवल यहाँ पे है, ये ब्रेकडाउन लेवल है, इसका सपोर्ट लेवल यहाँ पे भी है, इसका सपोर्ट लेवल यहाँ पे भी है। अब उसी तरीके से प्रीवियस ब्रेकआउट कहाँ पे मिला, प्रीवियस ब्रेकआउट यहाँ पे मिला, जिसका सपोर्ट हम लोगों को स्टॉक के अंदर यहाँ पे देखने को भी मिला। अभी स्टॉक के अंदर ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है एंड ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे है। इसका जो रिसेंट ब्रेकआउट लेवल है वो यहाँ पे है, जो इसको रिसेंटली देना नहीं चाहिए था, स्टॉक दे गया। अभी स्टॉक के अंदर यहाँ पे जो ब्रेकडाउन बना है तो स्टॉक को सपोर्ट कहाँ पे लेना चाहिए, इसी ब्रेकडाउन लेवल पे ब्रेकआउट का सपोर्ट लेना चाहिए 407 पे, और ये 425 पे न्यू ब्रेकडाउन लेवल दिया, न्यू ब्रेकआउट लेवल दिया है, जिस वजह से स्टॉक के अंदर क्या हो रहा है पता है, यहाँ पे इम्प्रॉपर जैसे बाइंग होते हुए ब्रेकआउट्स का सपोर्ट लेते ऊपर गया, यहाँ पर भी वही परफॉर्मेंस दे रहा है। पर यहाँ के कैंडल्स में, यहाँ के कैंडल्स में फर्क क्या है, ये दोनों कैंडल, सॉरी ये तीनों कैंडल्स में फर्क ये है लास्ट कैंडल में कि यहाँ पे सॉलिड सेलिंग चल रही है। इसीलिए मैं आपको अपने टारगेट अचीव होने के बाद ट्रेलिंग दे रहा हूँ 425 का। अगर केनरा बैंक 425 का लेवल ब्रेक होता हुआ दिखा आपको नीचे के तरफ तो आपको निकल जाना है। अगर नहीं, ये फिर से यहाँ पे आके सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है तो डेफिनेटली यहाँ पे रीबाई करेंगे, डेफिनेटली करेंगे फिर से। पर अगर स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट नहीं ले रहा है, लेवल ब्रेक करते हुए 407 का भी लेवल ब्रेक कर रहा है, तो बनेगा तो फ्रेश बाइंग 389 पे बनेगा, वरना ये 200 ईएम में कहाँ तक आएगा, प्रीवियस ब्रेकआउट 383 तक आएगा। बनेगा तो 383 के पास हम लोगों को सपोर्ट बनेगा, बनेगा तो 407 पे बनेगा। चाहे यहाँ पे बनो यहाँ पे बनो, फ्रेश बाइंग फिर से मिलेगा, पर अभी के लिए 425 का आप स्टॉक के अंदर ट्रेलिंग एसएल लेके चल सकते हैं दोस्तों। यही था मेरा अपडेट केनरा बैंक पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.